हेलो फ्रेंड्स, मैं दिव्या जैन, आपका स्वागत है मेरे चैनल Veg to Veg में। आज हम बनाएंगे sev puri. Sev puri बहुत ही कॉमन स्ट्रीट फूड है। Sev puri आपको हर जगह खाने मिल जाएगी, पर आज हम बनाएंगे Mumbai style की sev puri. ये sev puri खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम समय में बन जाता है। Sev puri बनाने के लिए चाहिए nylon sev, इसे भेल की सेव भी बोलते हैं, फ्राई की हुई चने की दाल, नमक वाले सिंगदाने, Chaat masala, नमक, धनिया और पुदीने की चटनी, इमली की चटनी, गार्लिक की चटनी। मैंने यहाँ टमाटर लिया है जिसे फाइनली चॉप कर लिया है। ऑनियन लिया है उसे भी फाइनली चॉप कर लिया है। आलू लिया है जिसे बॉईल करके मैश कर लिया है और उसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाला है। नींबू लिया है और धनिया लिया है जिसे फाइनली चॉप कर लिया है। आप इन सब सब्जियों की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ले सकते हो। अगर आपके पास कच्चा आम हो तो आप कच्चा आम भी इसमें फाइनली चॉप करके डाल सकते हो। अब हम sev puri बनाना स्टार्ट करते हैं। Sev puri बनाने के लिए sev puri की मेन इंग्रेडिएंट है पूरी, तो हम इस टाइप की पूरी लेंगे। अब हम सारी पूरियों पे आलू रख देंगे। अब डालेंगे ऑनियन, अब डालेंगे टमाटर, अब डालेंगे धनिया पुदीने की चटनी, अब डालेंगे गार्लिक की चटनी, अब डालेंगे इमली की चटनी। आप चटनी की क्वांटिटी अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हो। अब इस पर डालेंगे थोड़ा Chaat masala, अब डालेंगे थोड़ा नमक, अब इसमें थोड़ा Lemon जूस डालेंगे। अब डालेंगे थोड़ी भेल की सेव। अब इस पे गार्निशिंग के लिए हम डालेंगे धनिया, चने की दाल। अब डालेंगे सिंगदाने, टमाटर, अब डालेंगे ऑनियन, अब फिर से डालेंगे थोड़ा धनिया। Sev puri रेडी हो गई है। ये देखिए sev puri कितनी सुंदर दिख रही है। आप भी एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने अनुभव मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको चटनी की रेसिपी चाहिए तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए ताकि मैं उस पर भी वीडियो बना सकूं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching my video.